बिसमेल आपके साथ कुछ नोट सियर कर रही हूं वो मैं previous lectures में आपके साथ जो टेबल थे वो discuss कर चुकी हूं अब जो मैं आपके साथ नोट सियर कर रही हूं स्टूडिन उसमें आपके पास क्या है कि जो हमने टेबल डिसकस किये कि कहां पे Z distribution लगेगी difference of means में, कहां पे pooled estimator लगेगा, कहां पे t-distributions के values लगेगे, वो उन से related examples जो हैं आपके साथ solve करूंगी, student मैं again आपको बताती जो हूँ, यह जितनी भी चीज़ें मैं आपके साथ share कर रही हूँ, notes share कर रही हूँ, यह already मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, आपको इसा वैसे भी notes share कर चुकी हूँ, और BSC और FSC वालों के लिए separate पढ़ा चुकी हूँ, यह कुछ important notes थे, जो मुझे लग रहा था, कि मुझे आपके साथ share करने चाहिए, already मैं आपको sequence wise full one से लेकर 93 pages जो आपके पास यह notes करते हैं, मैं आपके साथ show करवा चुकी हूँ, लेकिन मैं कुछ part आपको, जो मुझे अंदर अंदर से important लग रहे थे, वो मैं आपके साथ share कर रही हूँ, आपको solve करवा रही हूँ, ताके जो students उनको किसी किसम की confusion ना रहे, अब student हमारे पास कहा है कि test of hypothesis for difference between population means कहा है, अब student हमारे पास अगर two populations given हैं और वहां से हमने x bar samples average mean भी find करना है, वहां से हमें two sample size भी given होगे and one and two भी given होगे और standard deviation में, लेकिन hold estimator आपने कहां use करना है, अगर तो यह वो खुद कह दें, या अगर आपके पाफ population same है और उसमें इसे two samples collect किये गए, अगर population same है और two samples collect किये गए तो इसमीन आप pool estimator महां find करोगे, एक चीज़ और हमेशे याद रखें कि जब भी आपको hypothesis बनाने पड़ते हैं, जो hypothesis में आपको given होता है, वो आपको हमेशा alternative hypothesis जो होता है, वो given दिया जाता है, कभी भी नल hypothesis आपको नहीं दिया जाता, नेम में, अब वो कहते हैं, हैं, average marks of 20 students in math, 101 of section A and section with a section A, 15 with a standard deviation is 2, अब आपके पर average marks जो हैं, वो आपको क्या दे दिया गाए students, 50 दे दिया गाए X-bar, ठीक है, आपके पर standard deviations है, वो आपको S1 जो दे दिया गाए, वो 2, average marks of 15 students, सापको सेम मैथ 101 इसमीन आप देखो कि आपके पास जो पॉपॉलेशन है न वो सेम ए जब पॉपॉलेशन सेम होगी तो इट्स मीन वहां आपने जो वैलिए-उप करनी है वो पूल्ड एस्टिमेटर के लिए फाइन करनी है क्योंकि आपके पागर पॉपॉलेशन सेम है उसमें तू सांपल्स आपको गिवन है देने पूलेशन सेम है सेक्षिन बी में आपके पास मीन इन स्टेंडर डिवीशन उन्हों देदिये अब वो कहने हैं कि आपने फ सेक्षिन अगर आप इसको सेकेंड यह भी आप सेट्वेशन लिखते हो कि मिव 1 माइनस मिव 2 इस ग्रेटर देन जीरो भी आप कर सकते हो तो यह मरपा हाइपोसिस बनेंगे और आपको हाइपोसिस कौन सा गिमनों को कुस्टें में आल्टरनेटव गिवन होगा ना लिसके अगेंस ले लोगे अब सेकिंड स्टेप होता है लेवल ऑफ सिगनिफिकेंस वह आपको गिवन है पाइप परसन एंड टेस्ट इस्टिक आपको पूल्ड एस्टीमेटर लगाने है बिकास्ट वी हब थे सेम पापूलेशन और आप सेलेक्ट कर यह तू सांपल्स को वहां आ लगाना होता है अब आपने क्या करने स्टूडिन पूल्ड एस्टीमेटर के जूली जो आपको फार्मूले है क्योंगे आपको एस वन से गिवन एस वन टू भी गिवन है एंड टू बीवन एंड वन बीवन है आप वैलियूज पूट करो और अंसल ले लो पर डिग्री ओ फ्रीडम आपको पता है हम अल्रेडी प्रीविस ग्राफ में भी डिसकस कर चुके थे हमने जो टेबल पढ़े हैं ग्राफ पढ़े हैं कि जो डिग्री ओ फ्रीडम होता है वो एंड वान प्लस एंड टू माइनस टू होता है अब आपको फूल्ड एस्टीमेटर आ गया आप यह फार्मूला भी यूज कर सकते हैं वह अपके अपनी चौइस ऑगर आपको अबस्रेशंज गिवन होती तो आप एस्समेशन अफह माइनस एस बार को स्क्कार वाला फार्मूला यूज करें क्योंकि आप विसको प्रेफर करोगे के आपके बाद यह जादा आईजी है एं compare to other formulas अब कल्कुलेशन आपने की कल्कुलेशन आपने सिंप्ली आपने वैलियूस पूट की है और आपके बद जो आंसर आ रहे हैं वह 11.8 क्रिया रहे हैं क्रिटिकर रिजेन अगर आप फाइन करते हो तो आपके पर 1.692 आ रहे हैं इस मीन कि यह फॉल कर रहे हैं रिजेक्श रिजेक्शन और रिजेट्टेशन रेजन क्या होते हैं कि टीन दिस्ट्रिबूशन में आप नॉर्मालिटी यूज करते हो नॉर्मल पॉपॉलेशन यूज रही होती है अब यहां म्यू इस इकुल जीरो आपके पस जो वैलियो आई है टेबल वैलियो वह आई है 1.692 इस स लाइए धरील यहां पे कहीं राएं करेगा इसमीन वह फॉल करेगा रिजेक्शन रिजन में क्रिटिकर रिजन में तो जब वैलियो फॉल करेक्शन रिजन सो वी रेजेक्शन रिजन और इसेप्न यही सेम चीज़ इन्होंने आपको टेबल यह ग्राफ में बनाके दिए ज confidence interval का आपको फार्मूला पता है अब आपको तमाम चीज़ें भी find करने आगी है and one आपको given था and two given था pooled estimator जो हमने find किया pooled variance जो find किया वो भी आपको value already given थी degree of freedom आपने लेनी है pooled estimator confidence interval के लिए and x-bar one भी given x-bar two भी given आपने values को put किया है आपने जब इसको और सॉल्व किया तो मेंड़ पाल डू लिमेट साजा जाती जो टू लिमेट सोती हैं वह जो लिमेट सुथी है यह आपके पाद capital limits लेट सारी है वह अपटल लिमेट से लारी होती हैं तो यह confidence interval confidence interval कि अगर with check करने के लिए तो आप upper limits में से लोर विद आपके पार उप्त ऑफ्त ऑफ दे कॉंपिटेंस इंटरवल होते हैं कि आपकी जो वैलियोज नहीं दो वैलियो जो दिरमिया करेंगी अब स्टूडि नापके पार नेक्स्ट जो जो क्वेस्टेंस हैं उसमें भी आपको हमने जो फाइन करने हैं फू तू ताइपस आपके पास पॉपलेशन में नहीं है अब हमारे पास जहां जो पॉपलेशन गिवनन वह रूपस आपको गिवन है जो के लिए आपको नहीं कहा गिया। कि आपने लेस देन लेने या ग्रेटर देन लेने इक्वेल और नॉट इक्वेल आजएगा या आपके पाँ वैल्यू लेवल और सिग्निफिकेंस ऐलफस फाइव परसंट आजएगा टेस्ट टेस्टिस्टिक आपको अल्रेडी गिवन है आप इस तरह का कुईस्टिन आपको तो आपको करनी हैं तो आपको प्रिवेस फाइंड है आपको तमाम इंफॉर्मिशन गिवन ती आपको तमाम इंफॉर्मिशन गिवन थी इंटर्वल के लिए अगर आपको यह का जाते हैं कि आमने विट ओफ दो को माइनस कर दो कि तो आपके पाफ लेंट आ जाएगी आई होप स्टूडिन आपको इस नोट की समझ आई होंगी नोट शेयर करने का मकसर ही है कि यह तमाम चीज़ें आप आलेडी डिसकस कर चुक्क ह लेकिन मजीद आपको जितने भी मेरे पास इंफॉर्मेशन होती है मेरी कोशिश होती है कि मैं आप सके साथ शेयर करूं जादे से जादे आप भी स्टूडिन्स के साथ शेयर करें अपनी दौाओं में याद रखिएगा लाफिस